अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Double ka meetha बनाने की रेसिपी। तो ये बनाना सीखेंगे हम bawarchi से। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। और ये बनाएंगे हम 50 लोगों के लिए। तो इसके लिए लेंगे हम, ये है 2 किलो मीठे की रोटी। तो मीठे की रोटी जो है हमको लेना है 2 किलो और ये स्लाइस की हुई लेना है। तो मीठे की रोटी लेने के बाद में हम इसको कुछ देर के लिए खुले बर्तन में हवा में रख देंगे, लगभग 1-2 घंटों के लिए। थोड़ा सा जब ये हवा खा जाएगी हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो अब हम तेल को गरम कर लेंगे। अब हम मीठे की रोटी को तेल में शामिल कर लेंगे तलने के लिए। मीठे की रोटी का बादामी कलर आ जाना, अच्छे से इसको फ्राई कर लेना है, क्रिस्पी हो जाना है जब तक ये फ्राई कर लेना है। अब ये रोटी अच्छे से फ्राई हो गई तो अब हम इसको निकाल लेंगे। अब ये मीठे की रोटी तो तले गई, तो अब हम meetha बनाना शुरू करेंगे। तो इसके लिए अब हम एक लगन में ऐड करेंगे 2.5 लीटर दूध, 2 टेबलस्पून इलायची पाउडर ऐड करेंगे, केसर येलो फूड कलर ऐड करेंगे और ये है 1.5 लीटर पानी। पानी ऐड कर लेंगे 1.5 लीटर। शक्कर ऐड करेंगे 2 किलो 250 ग्राम। तो शक्कर ऐड करने के बाद में अब हम इसको पका लेंगे, यानी कि इसमें अच्छे से उबाल आने तक पका लेना है। और जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाएगा हम तली हुई मीठे की रोटी ऐड करेंगे इसके अंदर। तो ये देखिए अब ये जो दूध है इसमें अच्छे से उबाल आ गया। अब हम इसमें तली हुई मीठे की रोटी ऐड करेंगे और ये पकाएंगे हम 20 मिनट के लिए। अच्छे से पका लेंगे इस तरह से, बीच-बीच में चम्मच से भी हिलाते जाएंगे पकने के दौरान, ताकि मीठे की रोटी को दाग ना लगे। घी ऐड करेंगे हम इसमें 150 ग्राम।
और ये है किशमिश, तो किशमिश ऐड करेंगे हम 50 ग्राम। तो मीठे की जो कंसिस्टेंसी है इस तरह की रहना, जैसे कि आप लोगों को वीडियो में दिख रही। जब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे, यानी कि 20 मिनट तक इसको हमने पका लिया था। अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। अब हम Double ka meetha के ऊपर से खोआ डालने के लिए ये रेडी कर लेंगे। ये है 250 ग्राम खोआ और इसमें ऐड करेंगे हम 1.5 ग्लास पानी। अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से। तो Double ka meetha के ऊपर से हम इस तरह से डाल देंगे खोआ। 50 ग्राम बारीक कटे हुए काजू ऐड करेंगे। टूटी फ्रूटी ऐड करेंगे 50 ग्राम। 20 ग्राम किशमिश ऐड करेंगे। 400 ग्राम कंडेंस मिल्क इस तरह से फैला कर डाल देंगे। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए। अब ये Double ka meetha बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए, तो ज़रूर ट्राई करके देखिए। जब भी 50 लोगों के लिए बनाना हो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए। और अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।